जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है singh auto zone के नए एपिसोड में। काफ़ी कमेंट आते थे कि सर आप फेस टू फेस बात कीजिए, ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़्यादा मोटिवेट होते हैं हम उससे। तो बिल्कुल सेटअप किया है, बैकग्राउंड आप देख रहे हो, लैपटॉप है सामने, डायरी है सामने, पानी की बोतल भी है, बोल बोलने में काफ़ी प्यास लगती है बार बार। तो बिल्कुल कमेंट में बताइएगा ओवरऑल सेटअप आपको कैसा लगा है। अब बढ़ते हैं नए अपडेट की तरफ। टाटा मोटर्स कहने की बात नहीं है, जब हम electric vehicle सेगमेंट की बात करते हैं, इसकी डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो ये कंपनी अपने आप में एक अलग ही मुकाम पर खड़ी हुई हमें दिखाई देती है। इसी चीज़ को और स्टेप आगे बढ़ते हुए, एक बड़ा कदम उठाते हुए, हम इसकी उम्मीद भी कर रहे थे, एक एक हाफ छोटा सा अपडेट भी आया था बट कंफर्म नहीं था, लेकिन आज कंफर्म हो गया सब कुछ कि फुली फ्लैज फुली ऑन्ड एक नई EV subsidiary कंपनी को सेटअप कर दिया गया है। सभी तरह के जो अप्रूवल है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर से उसको अप्रूवल ले लिया गया है और इस कंपनी का नाम रखा गया है Tata passenger electric mobility limited. इससे क्या फर्क पड़ेगा? पूरे बिजनेस को पेट्रोल डीजल को अलग किया गया है, electric को अलग किया गया है और इसी के साथ जो आगे फ्यूचर टेक्नोलॉजी होगी, चाहे बैटरी से रिलेटेड हो या फ्यूचर हाइड्रोजन फ्यूल सेल, वो सब अलग किया गया है। अब इसका क्या मतलब है, क्या हम अंदाजा लगा सकते हैं आगे चलकर अब क्या बड़ा टाटा मोटर्स करेगा? स्पेशली इस पॉइंट पे बात करें कि इस EV subsidiary कंपनी का क्या मतलब है, इससे आगे चलकर क्या फर्क पड़ेगा। ओवरऑल अगर आप भी प्लानिंग कर रहे हो, कुछ इंतजार है, वेटिंग का टाटा मोटर्स के नए प्रोडक्ट्स का, तो ये वीडियो आपके लिए ही बनी है, पूरी जरूर देखिएगा। तो बिल्कुल अगर लगे वीडियो आपके मतलब किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर एंड लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों अगर टाटा मोटर्स की बात करें तो अब तक टोटल दस हजार से ज्यादा electric cars, electric SUV Tata motor sell कर चुका है और ऑलरेडी कंफर्म कर चुका है टाटा मोटर्स के 2026 तक कम से कम 10 electric कार्स, electric एसयूवी को, चाहे वो सेडान है, हैचबैक है, एसयूवी सेगमेंट है, 10 ईवीज को लॉन्च किया जाएगा, ऑन रोड उतारा जाएगा। ऑलरेडी 70% के आसपास टाटा मोटर्स का electric vehicle सेगमेंट में मार्केट शेयर है। इसी पर और ज्यादा फोकस करते हुए एक बड़ा कदम उठाया गया है जिसकी हम उम्मीद भी कर रहे थे। एक नई fully owned EV subsidiary Tata Motors ने बनाई है, या कह सकते हैं टाटा ग्रुप ने एक नई कंपनी बनाई है जिसका नाम रखा गया है टीपीईएमसी, यानी कि Tata passenger electric mobility limited. और इसके लिए जो ऑलरेडी जो एक अप्रूवल थी गवर्नमेंट की तरफ से वो ले ली गई है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर की तरफ से। और जो स्टार्टिंग एक बिजनेस रहेगा 700 करोड़ से, 700 करोड़ से ये कंपनी अपना बिजनेस स्टार्ट करेगी। अब जो मेन फोकस एरिया रहेगा जिस पर टीपीईएमसी का ज़्यादा फोकस रहेगा, मेनली दो पॉइंट यहाँ सामने निकल कर आते हैं।
अब आगे चलकर जो भी जितने भी तरह के आर एन डी होंगे, डिजाइन होगा, डेवलपमेंट होगी, मैन्युफैक्चरिंग होगी, assembly, fabrication, sales, marketing, after sales, ये सब अंडर TPEML के अंडर, नई कंपनी के अंडर ये सब काम किए जाएंगे। इसके अलावा जो electric vehicle जो मेन कंपोनेंट्स है, चाहे वो मोटर्स हैं, पार्ट्स है, बैटरी पैक है, ये सब भी इसकी आर एन डी, इसकी टेक केयर भी ये नई कंपनी ही करेगी। सेकंड मेन फोकस रहेगा आने वाला कंपटीशन। अभी इस मिड सेगमेंट की बात करें जिसमें टाटा टिगोर या टाटा नेक्सॉन electric एसयूवी को उतारा गया, इसमें कोई ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, लेकिन हम ऑलरेडी जानते हैं कि मैक्सिमम सभी बड़ी कंपनी है, चाहे वो ह्युंडई किया है, ह्युंडई मोटर्स है, इसके अलावा मारुति सुजुकी है, ये सब इस सेगमेंट में, या एमजी मोटर्स हैं, ये सब इस सेगमेंट में या इससे भी ज़्यादा अफोर्डेबल electric व्हीकल्स को मार्केट में लॉन्च करने की प्लानिंग है। 2022 में कई ऐसे मॉडल अवेलेबल होंगे। इसके अलावा अगर टाटा मोटर्स प्रीमियम सेगमेंट में जाता है तो वहां पर ऑलरेडी एक बहुत बड़ा कंपटीशन सेट हो चुका है। जैगुआर आई पेस, मर्सिडीज ई के सी, ऑडी ई ट्रॉन, आगे चलकर बी एम डब्ल्यू भी अपनी high end electric car launch करेगा। इसके अलावा वोल्वो की भी एक electric एसयूवी कंफर्म है 2022-2023 तक। तो उस सेगमेंट के लिए भी अपने आप को तैयार करना होगा और उसके लिए तो बहुत ज़्यादा आर एन डी की एक हाई एंड प्रोडक्ट उस लेवल का बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी। ऑलरेडी कई बड़े इन्वेस्टर टाटा मोटर्स के ईवी सेगमेंट में इन्वेस्ट करने के लिए इंटरेस्टेड है। जो भी उससे निकलकर फंडिंग के रिलेटेड कोई भी अपडेट निकल कर आएगा आपके साथ शेयर करता रहूंगा। दोस्तों ये था आज का अपडेट, उम्मीद है आपके लिए इन्फॉर्मेशन नहीं होगी। कोई कमेंट, कोई विचार आपके हो तो ज़रूर इस वीडियो में आप शेयर कर कीजिए कमेंट बॉक्स में। इसके अलावा कोई नया अपडेट निकल कर आता रहेगा आपके साथ शेयर करता रहूंगा टाइम टू टाइम। फिलहाल आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।